सो गाइज आप सभी को पता होगा binance एक इंटरनेशनल क्रिप्टो करेंसी एक्सचेंज है। यहाँ पर आप किसी भी क्रिप्टो करेंसी को डायरेक्ट इंडियन रुपीस से बाय और सेल नहीं कर सकते। तो अगर आप binance app पर ट्रेडिंग करना चाहते हो तो इस video में मैं आपको बताऊंगा कैसे आप यहाँ पर इंडियन रुपीज डिपॉजिट करके किसी भी क्रिप्टो करेंसी को बाय और सेल कर सकते हो। तो binance app पर ऑलमोस्ट जितने भी क्रिप्टो करेंसीज हैं वो आपको यूएसडीटी के पेयर में मिलती हैं। मतलब यहाँ पर क्रिप्टो करेंसी को बाय करने के लिए आप यूएसडीटीज का यूज कर सकते हैं। और गाइस जितने भी लोग इंडिया से हैं उनको यहाँ पर किसी भी क्रिप्टो को बाय करने के लिए सबसे पहले यूएसडीटी बाय करना पड़ता है, फिर उन यूएसडीटीज का यूज करके हम किसी भी क्रिप्टो करेंसी को बाय कर सकते हैं। और गाइस यहाँ पर यूएसडीटी को बाय करना बहुत ही सिंपल है, आप बहुत ही आसान स्टेप्स में यूएसडीटी को इंडियन रुपीज से बाय कर सकते हो। तो चलिए सीधा मैं आपको अपने मोबाइल स्क्रीन पे ले चलता हूँ और दिखाता हूँ कैसे आपको इंडियन रुपीज से यूएसडीटी बाय करने हैं, फिर आप उन यूएसडीटीज का यूज करके किसी भी क्रिप्टो में इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। ओके सो गाइस अभी मैं अपने binance एप्लीकेशन पर आ चुका हूँ। यहाँ पर हम मार्केट वाले ऑप्शन में क्लिक करेंगे तो यहाँ पर गाइस आप जो भी क्रिप्टो करेंसी सर्च करोगे वो ऑलमोस्ट आपको यूएसडीटी के पेयर में मिल जाएगी। सो यहाँ पर गाइस आप देख सकते हो मैंने कुछ क्रिप्टो करेंसीज को अपने फेवरेट में ऐड कर रखा है और सारी की सारी यूएसडीटी के पेयर में, मतलब इन सारी क्रिप्टो करेंसीज को हम यूएसडीटी के थ्रू बाय कर सकते हैं। सो सबसे पहले आपको यहाँ पर इंडियन रुपीज यूज करके यूएसडीटी बाय करने हैं, then उन यूएसडीटीज का यूज करके आप किसी भी क्रिप्टो को यहाँ पर खरीद सकते हो। तो चलिए गाइस जानते हैं कैसे आपको इंडियन रुपीज से यूएसडीटी बाय करने हैं। सो इसके लिए गाइस आपको वॉलेट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, then आपको यहाँ पे P2P का ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पे क्लिक कर देना है। सो P2P method के थ्रू आप किसी एक पर्टिकुलर बंदे को इंडियन रुपीज सेंड करोगे, वो आपको उसके बदले यूएसडीटी सेंड कर देगा। यहाँ पर आप बाय और सेल दोनों कर सकते हो। अगर आपके पास यूएसडीटी है तो आप उन्हें सेल करके इंडियन रुपीज अपने बैंक में ले सकते हो, और अगर आपको यूएसडीटी लेने हैं तो आप सेलर को इंडियन रुपीज सेंड करके उसे यूएसडीटी बाय कर सकते हो। सो यहाँ पर हमें बाय करना है तो हम बाय वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर गाइस आप USDT, BTC, BUSD, BNB, ether ये सारी क्रिप्टो करेंसीज को बाय कर सकते हो इंडियन रुपीज से डायरेक्टली। सो binance पर किसी भी क्रिप्टो को बाय करने के लिए यूएसडीटी सबसे अच्छा ऑप्शन है, तो हम यूएसडीटी बाय करेंगे। सो गाइस यहाँ पर आपके सामने कई सारे सेलर्स की लिस्ट आ जाएगी जो अलग अलग प्राइस में यूएसडीटी सेल कर रहे हैं। हर सेलर की अपनी एक लिमिट होती है। जैसे पहला सेलर है, इसकी लिमिट है पांच सौ रुपए से पंद्रह हजार चार सौ पच्चीस के बीच में। मतलब इससे अगर हम यूएसडीटी बाय करते हैं तो हमें मिनिमम पांच सौ रुपए के यूएसडीटी बाय करने होंगे। और गाइस यहाँ पर आपको इस सेलर का पेमेंट मेथड मिल जाएगा जिसके थ्रू हम इसे पेमेंट करेंगे। और गाइस यहाँ पर आपको सेलर की परफॉर्मेंस मिल जाएगी कि उसने कितनी ट्रेड आज तक कंप्लीट करी है, और साइड में उसके ऑर्डर कंफर्मेशन का परसेंटेज भी देखने को मिल जाएगा। आप सिर्फ उसी सेलर के थ्रू बाय या सेल करिए जिसका परसेंटेज 90 से ज्यादा हो, अदरवाइज वो आपका टाइम वेस्ट कर सकते हैं। तो गाइस जैसे मुझे यहाँ पर अभी तीन सौ रुपए के यूएसडीटी बाय करने हैं तो हम एक ऐसा सेलर ढूंढेंगे जिसकी मिनिमम लिमिट तीन सौ रुपए हो। तो यहाँ पर आप स्क्रॉल करके भी ढूंढ सकते हो या फिर आपको यहाँ पे फिल्टर का ऑप्शन मिलता है, आप इस पर क्लिक करो और यहाँ पे अपना अमाउंट एंटर कर दो। जैसे मैं यहाँ पे तीन सौ एंटर कर देता हूँ, then हम येस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर वो सारे सेलर्स आ जाएंगे जिनकी लिमिट तीन सौ रुपए से स्टार्ट होती है। और गाइस आप उसी सेलर के थ्रू बाय कर सकते हो जिसके सामने ये ग्रीन कलर में बाय लिखा हुआ है। सो गाइस यहाँ पर ये जो दूसरा सेलर है इसकी लिमिट है हंड्रेड रुपीज से थ्री थाउजेंड तक और इसने एट हंड्रेड एटी ट्रेड्स कंप्लीट करी है, नाइन्टी सिक्स परसेंट इसका रेशियो है। तो ये सेलर हमें जेन्युइन लग रहा है तो हम इससे बाय कर लेंगे। हम बाय वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे।
अब आपको यहाँ पे अपना अमाउंट एंटर करना है। अगर आप इंडियन रुपीज़ में अमाउंट एंटर करना चाहते हो तो आप बाई फिएट वाले ऑप्शन में एंटर कर सकते हो। अगर आप यूएसडीटी का अमाउंट एंटर करना चाहते हो तो आप बाई क्रिप्टो पे क्लिक कर दो। तो अभी हमें सिर्फ तीन सौ रुपये के बाय करने हैं तो हम यहाँ पे थ्री हंड्रेड एंटर कर देते हैं। इसके बाद गाइज आपको बाई यूएसडीटी पर क्लिक कर देना है। सो, यहाँ पे गाइज आपको सेलर का पेमेंट मेथड मिल जाएगा। जिस भी पेमेंट मेथड में आप उसे पे करना चाहते हो तो हम पेमेंट मेथड वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। हम इसे यूपीआई के थ्रू पे कर सकते हैं, आईएमपीएस कर सकते हैं, पेटीएम कर सकते हैं। सो, हमें जैसे यहाँ पर इसे यूपीआई करना है तो हम यूपीआई वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। देन यहाँ से इसकी यूपीआई आईडी को कॉपी कर लेंगे। अब गाइज हमें अपने फ़ोन पे पर या गूगल पे पर जाना है और इसे पेमेंट करके कंफर्म करना है। सो मैं अपना फ़ोन पे ओपन कर लेता हूँ। सो, हमने गाइज यहाँ पर पेमेंट कर दिया है। अब हम बैक करके binance वाले पेज पर आएंगे। सो पेमेंट हमारा डन हो चुका है गाइज। अब हम ट्रांसफर्ड कॉमा नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। सो, अब गाइज हमें वेट करना है कि ये सेलर हमारा पेमेंट रिलीज कर दे। सो, यहाँ पर गाइज सेलर ने हमारे अकाउंट में 3.53 USDT deposit कर दिए हैं। अब हम डन वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। सो गाइस अभी हम अपने P2P वॉलेट पर आ चुके हैं और यहाँ पर हमारा USDT का बैलेंस भी अपडेट हो चुका है। सो, अभी गाइस ये हमारे P2P वॉलेट में है और ट्रेडिंग करने के लिए हमारे पास जो अमाउंट होना चाहिए वो हमारे स्पॉट वॉलेट में होना चाहिए। सो, इन USDT से ट्रेडिंग करने के लिए सबसे पहले हमें इन्हें स्पॉट वॉलेट में ट्रांसफर करना होगा, देन हम इनसे ट्रेडिंग कर पाएंगे। सो USDT को P2P वॉलेट से स्पॉट वॉलेट में ट्रांसफर करने के लिए गाइज हम इस ट्रांसफर वाले बटन पर क्लिक करेंगे। देन आपको यहाँ पे ट्रांसफर सेलेक्ट करना है। अब आपको यहाँ पर अपनी करेंसी सेलेक्ट कर लेनी है, तो हमें यहाँ पे USDT ट्रांसफर करनी है तो हम USDT यहाँ पे सेलेक्ट कर लेते हैं। तो हमने यहाँ पर USDT सेलेक्ट कर लिया है। अब हमें सारी USDT स्पॉट वॉलेट में भेजने हैं तो हम मैक्स वाले बटन पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद हम ट्रांसफर वाले बटन पे क्लिक कर देंगे। अभी हमारे P2P में USDT जीरो हो चुके हैं। अब हम चलते हैं स्पॉट वॉलेट में और इसे रिफ्रेश करते हैं। सो यहाँ पर गाइस आप देख सकते हो हमारे स्पॉट वॉलेट में USDT का बैलेंस अपडेट हो चुका है और हमें मिल चुके हैं 3.53 USDT। सो इस तरह से गाइस आप इंडियन रुपीस से P2P ट्रेडिंग के थ्रू बड़े ही आराम से USDT को ट्रांसफर कर सकते हो। एक बार जब आपके USDT स्पॉट वॉलेट में आ जाएंगे तो आप इनसे बड़े ही आराम से किसी भी क्रिप्टो को बाय या सेल कर सकते हो। सो यस गाइस, यही एक सिंपल सा प्रोसेस जिसके थ्रू आप इंडियन रुपीस से USDTs को बाय कर सकते हो binance ऐप में। और गाइस कभी-कभी जो सेलर या बायर होते हैं यहाँ पर वो थोड़ा सा टाइम लेते हैं, तो आपको यहाँ पर पैनिक होने की जरूरत नहीं है। और कभी-कभी ऐसा होता है कि आप सेलर को पेमेंट कर देते हो बट वो वहां से क्रिप्टो रिलीज नहीं करते हैं, तो यहाँ पर घबराने की कोई जरूरत नहीं है। जब भी आप किसी सेलर को पेमेंट करते हो तो binance उस सेलर के क्रिप्टोज को लॉक कर लेता है। आप यहाँ पे अपील करके अपना रिफंड ले सकते हो। तो P2P ट्रेडिंग एकदम सिक्योर्ड है, यहाँ पर आपको बिल्कुल भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। तो आई होप आपके सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे कैसे आप इंडियन रुपीज से USDT को बाय कर सकते हो। अगर आपके मन में फिर भी कोई डाउट या कंफ्यूजन है तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। तो बस गाइज इस video में इतना ही। अगर आपको video पसंद आया तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लो। मिलते हैं गाइज नेक्स्ट video में, तब तक के लिए good bye and take care.